HARYANA विधानसभा चुनाव में पहली RALLY करने नूंह पहुँचे RAHULGANDHI ने जमकर प्रधानमंत्री मोदी पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि पीएम मोदी तो अंबानी और अडानी के लाउड स्पीकर बन गए हैं, वो दिन भर उनकी बातें करते रहते हैं। राहुल ने भाषण की शुरुआत में कहा कि मोदी और मनोहर लाल का भाषण सुनते हैं, एक के बाद एक झूठे वादे सुनते हैं। उन्होंने कहा कि इस देश में अलग-अलग जात पात और धर्म के लोग रहते हैं, इन सबको हिंदुस्तानी कहते हैं। RAHULGANDHI ने कहा कि BJP सरकार ने अर्थव्यवस्था की धज्जियाँ उड़ा दी है। किसी भी उद्योगपति से पूछ ले, वो कहते हैं कि अर्थव्यवस्था का बेड़ा गर्क कर दिया है, मार दिया गया है, खत्म कर दिया गया है। पहले नोटबंदी कर लाइन में खड़ा कर दिया गया, इस लाइन में कभी अनिल अंबानी को नहीं देखा गया। राफेल पर बोलते हुए RAHULGANDHI ने कहा कि मोदी कभी राफेल दिखाएँगे लेकिन उसमें चोरी हुई वो नहीं बताएँगे। राफेल में एयरफोर्स ने साफ-साफ बोला था कि मोदी ने खुद राफेल मामले में कॉन्ट्रैक्ट बदलवाया। प्रधानमंत्री का ऑर्डर था, सच्चाई सबके सामने है।
राफेल मामले में एयरफोर्स के लोगों ने साफ बोला, सीधा साफ बोला कि नरेंद्र मोदी जी ने स्वयं राफेल मामले में कॉन्ट्रैक्ट को बदलवाया। एयरफोर्स का डॉक्यूमेंट था कि प्राइम मिनिस्टर का ऑर्डर था।